लोग कहते हैं स्वामी जी हमारी चोटी इतनी है तो इतनी भी नहीं बढ़ती, थोड़े से भी बाल लंबे नहीं होते, इतने से बाल रह गए हैं, उल्टा अब तो चोटी पतली होती जा रही है, वीक होते जा रहे हैं, बाल थिन होते जा रहे हैं, बालों की मोटाई कम होती जा रही है, जिस वजह से चोटी भी बारीक होती जा रही है, बाल बढ़ने का नाम ही नहीं लेते। क्या ऐसा करें? आज आपको इतना बढ़िया घरेलू उपाय बताऊंगा, अगर आप इसे करेंगे हफ्ते में सिर्फ दो बार इसे कर लेना, आप कहोगे स्वामी जी मजा आ गया, आपने क्या चीज बताई, हमारे तो बालों में फिर से जान आने लगी, हमारे बाल फिर से बढ़ने लग गए। तो क्या करना है, एलोवेरा का ताज़ा पत्ता तोड़ लो, उसमें से दो चार चम्मच एलोवेरा का गूदा निकाल लो। जितने आपके बाल हैं उतनी आवश्यकता के अनुसार इसे हमने बालों पे लगाना है और उसमें बराबर मात्रा में अरंडी का तेल डालना है। दोनों को अच्छे से मसल कर मिक्स कर लें, ऐसे मिक्स कर लें कि दोनों एक दूसरे में पूरी तरह से समा जाएं। अब उसको आपको बालों पर अच्छे से अप्लाई करना है, बालों की जड़ों में, बालों के ऊपर, बालों के जड़ से लेके सिरे तक हर जगह पर उसे प्यार से पूरे पे लगा लें। और इसके बाद आप बालों को बांध कर रात को ये काम करें, बांध कर आप सो जाएं और सुबह उठ के किसी माइल्ड शैम्पू से या आंवला, रीठा, शिकाकाई के घोल से साफ कर लें। हफ्ते में सिर्फ दो बार करना है। जिस दिन भी आपको लगता हो बाल धोने हैं उस दिन रात को करके अगले दिन बाल धो लेना। आपको कहोगे स्वामी जी क्या कमाल की चीज़ बताई, हमारे बालों की स्ट्रेंथ बढ़ गई, चोटी मोटी होने लगी, बाल खिलने लग गए, बालों में जान आने लग गई, बालों की जो वीकनेस है, बाल जो पतले हो रहे हैं, जो जड़ें कमजोर हो रही हैं, जब बाल ग्रो नहीं कर पा रहे, जो बाल बढ़ना रुक गए थे, आप कह रहे थे कि बस यहां तक बाल है तो अब आगे एक सेंटीमीटर भी लंबे नहीं हुए, छह महीने से कोशिश कर रही हूं। आप इसे करना शुरू करें, आप कहेंगे स्वामी जी बाल तेजी से बढ़ने लग गए और परमात्मा ने चाहा तो इतने ज्यादा बढ़ेंगे कि आपको उल्टा बाल कटवाने की जरूरत पड़ेगी।